शरिवार को किशोर कुमार का जन्न दिन है मौसिकी को नया आयाम देने वाले किशोर्दा का इंदौर से दिली नाता रहा है ये रिपोर्ट देखे पाच रुपया बारा अना मारे का भै या ना-Nanana पाच रुपया बारा आना ये वो रखम है जो हर दिल अजीच पनकार किशोर कुमार ताउम्र नहीं खुले तरसल किशोर कुमार और उनके छोटे भाई अनुप कुमार तोनों ही इंडॉर के क्रिश्चन कॉलिज की खोज़ते में रहते हैं किशोर कुमार भी हमारे कॉलेज में 1946 से 48 तक रहे दो साल उनों में जहाँ अब ये हॉस्टिल खंडर बन चुका है इसी हॉस्टिल के बाहर एक चाय की कैंटीन हुआ करती थी मुपलिती के दौर में किशोर यहां उधार की चाय पिया करती थी ये उधार पाच रुपे बाहरे आना हो गया कैंटीन वाला जब भी उधार मांगता किशोर कुमार मौज मस्ती वाले अंदाज में गाते पाच रुपे या बाहरे आना मारे का भाई या ना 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 ये छेड़खानी कब काल जई गाना बन गई पता ही नहीं चला और यहीं से किशोर कुमार की जो अदाकारी है जो संगीत की दुनिया में उन्होंने पहर जमाया उसकी शुरवात हुई थी किशोर की एक खास बात ये थी कि वो जितने समय इंदोर के क्रिश्चन कॉलेज में रहे संगीत से उनका वास्ता तो रहा लेकिन परदे के सामने किशोर कुमार कभी भी नहीं आए एक बड़ी बात थी लेकिन उनके अंदर का जो एक संगीत का हुनर था जो एक अदाकार का हुनर था को लगातार फूट रहा था कहीं न कहीं उसे एक मुकाम चाहिए था शायद आपने भी वो गाना सुना होगा, 5 रुपईया 12 आना, मारेगा भाईया ना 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 ना, ये गाना जो है उसकी इजाद इसी Christian College से हुई है, एसा बता जाता है, Christian College में कैंटीन में किशोर कुँमार का 5 रुपईये 12 आना आज भी बाकी है, और इसको लेकर किशोर कुमार किशोर कुमार की याद में इन दौर के कृष्टन कॉलिज में हर साल आयूचन रखा जाता है और उन्हें चाहने बारे उनका जन दिन जोशु खरोश के सास मनाते हैं किशोर कुमार का इन दौर से दिली नाता रहा इन दौर के कृष्टन कॉलिज के स्टेज पर उनके अंदर के गायक ने मुकमल रोप लिया बताते हैं कि तब बहत शर्मीले किशोर कुमार स्टेज शो के समय परदे के आगे नहीं परदे के पीछे से गाना पसंद करते थे स्टेज पर कोई शो चल रहा होता और किशोर परदे के पीछे से कभी किसी लड़की की तो कभी किसी लड़के की आवाज निकाल रही मत्खरापन उनके खून में था क्रिश्चन कॉलेज के स्टेज से शुरू हुआ ये सफर स्कायक, संकीतकार, अभिनेता, मिर्माता लेखक जैसे अलग-अलग किरदारों में ठलता गया परहा, किलचस बात तो ये है कि अमीर गायक उने के बाद भी किशोर ने कभी उस केंटीन वाले को पाच रुपया बारहाना नहीं चुका है कई कीमती तोफे दिये, लेकिन अपनी मस्ती नहीं छोड़ी जब भी आते, कैंटीन वाले को छेड़े भिना नहीं जाते एक अलग ही सकून मिलता है जब इस पेड़ के नीचे खड़े होते हैं ये मोहन ही किशोर नुमा हो जाता है जब किशोर का जन्दिन होता है और किशोर का जन्दिन सदिया याद रख सकती हैं क्योंकि किशोर ने संगीत की दुनिया में वो कर दिखाया है जो शायद आने वाले कलाकारों के लिए किसी बड़ी चुनौती से कमना होगा वीडियोनलिस नीरच जावलिया के साथ आदे तुसेंग